दोस्तों, जीवन की गलतियों में से कुछ गलतियाँ सबसे बड़ी होती हैं, जो इंसान की मूर्खता का, फेलियर का, एक बुरे जीवन का कारण बन जाती है, पूरे जीवन इंसान को दुख देती है। ऐसी ही गलती को सुधारने के लिए आज मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाऊँगा, ध्यान से सुनना। एक बच्चा था, न जाने क्यों, शायद किसी ने सिखा दिया था, कहीं देख लिया था, या उसका मन ऐसा ही था, वो लोगों में भेदभाव करता, जो सुंदर दिखते उनको अपनाता, उनकी तारीफ करता, जो आम दिखते उनसे दूर भागता, और जो उसको लगता है कि सुंदर नहीं है, चाहे चेहरे का रंग हो, चेहरे की बनावट हो, शारीरिक बनावट हो, वो उनको जलील करता। बच्चा छोटा था लेकिन बड़ी गलत गलत बातें करता था। उसके माता पिता उसकी आदत से बहुत परेशान थे। प्यार से समझा लिया, डांट लिया, दंड दे दिया, लेकिन नहीं समझता। टीचर भी शिकायत करती। एक बार ऐसा मौका पड़ा, बच्चे के माता पिता को घर बदलना पड़ा, कहीं और ट्रांसफर हो गया। कई घर उन्होंने देखे, ढूंढे, समझा। बच्चे की मां के दिमाग में एक ख्याल आया, एक विचार आया। उसने बच्चे से कहा, हमने दो घर देखे, दोनों हमें पसंद आ रहे हैं, अब चुनाव हम तुम पर छोड़ते हैं, तुम्हें जो पसंद है उसको हम हाँ कर देंगे। वो पहले उस बच्चे को दोनों घरों के बाहर लेके गए, बाहर से घर दिखाए। एक घर बहुत सुंदर था, बहुत सुंदर पेंट हुआ हुआ था, बाहर के दरवाजे बहुत सुंदर थे, बनावट ऐसी थी मानो कोई महल हो। फिर वो लोग दूसरे घर पे गए, बिल्कुल सादा साधारण, बस सफेद पेंट हो रखा था, कुछ भी अच्छा नहीं था। बच्चे ने मुस्कुराकर कहा, यह भी कोई पूछने की बात है, वो पहले वाला घर फाइनल कर दो। माता पिता ने कहा, रुको रुको, एक बार अंदर से तो देख लो घर कैसा है। माता पिता के आग्रह पर बच्चा दोनों घरों में अंदर गया। जो घर बाहर से महल जैसा दिखता था, बहुत सुंदर बनावट थी, अंदर से खोखला खंडर था। छत चू रही थी, दीवारें टूटी हुई थी, अंधेरा था, घुटन थी, खिड़कियाँ ही नहीं थी, पूरे घर में एक दो खिड़कियाँ थी बस। एक बड़ा सा ड्राइंग रूम था, छोटे छोटे कमरे थे, जैसे स्टोर रूम हो, बाथरूम तो सड़े हुए। उस घर में जाकर बच्चे क्या, माँ बाप क्या, किसी को भी घबराहट हो जाए। कमरे चार थे, टॉयलेट सिर्फ दो थे, अलमारियाँ भी नहीं थी, परेशानियाँ ही परेशानियाँ थी। इसके बाद वो उस बच्चे को दूसरे घर लेकर गए जो बिल्कुल साधारण था। अंदर गए तो घर तो बहुत ही सुंदर था, बनावट बिल्कुल नई सी थी, खिड़कियाँ ही खिड़कियाँ थी, सूरज की रोशनी ने घर को जगमगा रखा था, बत्ती की तो जरूरत ही नहीं थी। कमरे बड़े बड़े थे, अच्छी अच्छी पेंटिंग टंगी हुई थी, फर्श भी बहुत सुंदर थे, ग्लास वर्क हुआ हुआ था, मानो किसी महल में आ गए हो।
उसे देखकर बच्चा बहुत खुश हुआ। बाथरूम में गए तो बिल्कुल साफ स्वच्छ बाथरूम थे। फिर बच्चे की मां ने उससे पूछा, अब बताओ कौन सा घर पसंद है, कौन से घर में रहना चाहते हो? बच्चे ने साधारण से दिखने वाले घर को हाँ कर दिया कि ये तो स्वर्ग है और वो सुंदर दिखने वाला घर नरक है। मां मुस्कुराई और बोला, चुनाव बेटा हमने पहले ही कर लिया था इसी घर का, पर मैं तुम्हें एक बात समझाना चाहती थी, एक बहुत जरूरी बात जो आज तक मैं तुम्हें नहीं समझा पाई, इसलिए तुम्हें दोनों घरों में लेके गई। बाहर से देखने पर तुम हो, मैं हूं, कोई भी और है, उस सुंदर घर को बहुत अच्छा समझेगा जो बाहर से सुंदर है, अच्छा पेंट है, अच्छा दिखता है, महल जैसा दिखता है, कोई भी उसका चुनाव करेगा, उसमें रहना पसंद करेगा। और इस घर की तरफ कोई देखेगा भी नहीं, साधारण है, सिंपल है, कुछ खास नहीं है। और खासकर जब दोनों को देखेगा तो तो उसी का चुनाव करेगा या उसे पसंद करेगा। लेकिन जब एक इंसान को उस घर में सालों साल रहना है तो वो अंदर भी जाएगा, उसे अंदर जाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि जहां मैं रहूंगा वो जगह कैसी है, कमरे कैसे हैं, फर्श कैसे हैं, दीवारें कैसी हैं, बाथरूम कैसे हैं, हवा पानी है कि नहीं, खिड़कियां हैं कि नहीं, जो हमने और तुमने देखा। और अंदर देखने के बाद मकान बाहर से कैसे दिखते हैं वो मायने ही नहीं रहा। हमने और तुमने एक ही फैसला लिया, वो साधारण दिखने वाले घर को चूज करा, क्योंकि हमें उसमें रहना है, बाहर नहीं रहना, बाहर से रोज नहीं देखना, उसे बाहर से नहीं निहारना, उसके अंदर रहना है। बेटा तुम्हारी जो इंद्रियां हैं, जो सेंसेस हैं, देखने, सुनने, सूंघने, समझने, छूने की जो शक्तियां हैं, वो ऐसे ही काम करती है। वो सिर्फ देखती हैं, बाहरी चीज देखती है। जो सुंदर लगा उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गए, उसकी तरफ भागेंगी, पकड़ लो, अपना लो। और ये छलावे वाली दुनिया में, मायावी दुनिया में अक्सर तुम फंस जाओगे, नुकसान करोगे। इंद्रियों का आनंद हमारा जीवन नहीं है बेटा। जीवन में बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है और बहुत कुछ हमें चाहिए जिस पर हमारा जीवन निर्भर करता है। किसी भी चीज की, इंसान की परिस्थिति की गहराई में जाना बहुत जरूरी है, गहराई से समझना वो हमारे लिए कैसे महत्व रखती है, उसका क्या वो एस्पेक्ट है जो हमारे लिए महत्व रखता है, इंपॉर्टेंट है, जिससे हमें डील करना है। अगर कोई इंसान बहुत सुंदर दिखता है तो तुम्हें उसकी सुंदरता से क्या वास्ता है, एक बार ये सोचो। सिर्फ तुम्हारी इंद्रियों को कुछ समय अच्छा लगेगा। दोस्ती तो उस इंसान के स्वभाव से, विचारों से, आचार से, जीवन जीने के तरीके से, उसके प्रेम भाव से होगी ना। अक्सर हम गलत चुनाव कर लेते हैं अपनी इंद्रियों के वश में आके, और बाद में जब उसे भोगना पड़ता है सालों साल तो परेशान होते हैं, रोते हैं, फिर सीखते हैं कि हम गलत थे। इससे अच्छा पहले ही सीख जाओ कि इंद्रियों के भाव में नहीं बहना, गहराई में जाकर देखना है किस चीज की क्या रेलेवेंस है, क्या फायदा है, कौन इंसान कैसा है, स्वभाव कैसा है, वो कैसे हमें सूट करेगा, हमारे जीवन में उसका महत्व कैसे है। इंद्रियों के लिए महत्व नहीं, जीवन के लिए महत्व। और ऐसे तुम सही फैसले ले पाओगे, सही इंसानों का चुनाव कर पाओगे, सही चीजों का चुनाव कर पाओगे।
आगे से हमेशा इस बात का ध्यान रखना और किसी भी साधारण दिखने वाली चीज या इंसान की बेइज्जती मत करना, उसको कम मत समझना, बिना आके, बिना बात करे, बिना परखे। ना किसी बहुत सुंदर दिखने वाले इंसान को सीधे सीधे जज कर लेना कि वो अच्छा है या बुरा है। वो जैसा भी है उसको समझ के पता चलेगा, उसके मन की गहराई में उतर कर पता चलेगा। उस दिन बच्चे को एक बहुत बड़ी सीख मिली और जीवन भर उसने उस सीख को याद रखा।